बॉक लाया हुआ है हसन नसरल्ला, दरा हुआ है लेबनान का हिजबुल्ला संगठन, नसरल्ला को मार डालेगा इजरेल हसन नसरल्ला, इजरेल का दुश्मन नमबर दू, हिजबुल्ला का चीफ, इजरेल के खिलाफ नसरल्ला ने हमले का ताजा ओर्डर जारी किया है, इस ओर्डर के बाद हिजबुल्ला के लड़ाकों ने इजरेल पर साथ रॉकिट दागे हैं अजरेल बाद्य मुश्मन ने ओर्डर की उर्डर को दुश्मन ने जipिला इजरेल इता, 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 भर इना pollsीन उ से हुश्मन हैं त póर का ओरेल, जर्डरह सृ ऐ tapping किवार। । और विभाकिए अल्कादह और क्वादिर फे अल्कसाम और हमास लजीन अस्टश्विदू बिलामस फी अद्वान इस्राइली फादिह और अल्डाषित जनूबियती लिए हसन नसरलाज जिस तरह से आक्शन में है उसे देख कर लगता है कि इसरेल ने नमबर टू टार्गेट सेट कर दिया है हमास का खात्मा करते करते इसरेल लेबनान में हेजबुला के लड़ाकों को चुन-चुन कर मारने बाला है नसरला खुलम खुला इसरेल की ताकत को चैलेंज कर रहा है बदला लेने की धमकी दे रहा है जी बदला उस हमास के नेता के मारे जाने की जो लेबनान में चिप कर बैठा था इसरेल की सेना ने हमास के इस लीडर की तलश की और मिलते ही बेरूत में मौत की नीम सुला दिया अन यकुन मोत हू गतलन वाला यद मन आपको आगे दिखाएंगे कि हेजबुलास संगठन में इसरैल की गूद से बचने के लिए कौन सी प्रैनिंग की है लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि जब नसर अल्ला ने कहा कि इसरैल को छोड़ेंगे नहीं तो इसरैल ने क्या प्रदिक्रिया दी है जवाब में इसरैल ने कहा है कि हमले में हमास के हुप प्रमुख की मौत लिबनान पर हमला नहीं था हमास के नत्रितों के खिलाफ की गई एक सर्जिकल श्ट्राइक में साले अल अरूरी की मौत हो गई 2006 के बाद ये पहली बार है जब इसरैल की फौज लिबनान में घुसी और अरूरी को मार डाला हिजबुल्ला के लिए ये बेहद शर्मनाक है कि उसके रहते हुए इसरैली सेना उसके इलाखे में घुस कर उसके चाहेते अरूरी को मार डाला हसन नसरैल्ला के बारे में आप जानेंगे तो आपको अन्दाजा लगाने में मुश्किल नहीं होगी कि अब नसरैल्ला का अगला कदम कितना खून बहाने बाला होगा मुश्ए रगा है कि अबाला हुए बिलाज़ा हेवलाग शुहदाग शुहदाग नफस तरीक नफस अल्कदिया सालेह अल-अरूरी हमास के टॉप कमांडरों में एक था और इस्रेली सेना के हिट लिस्ट में शामिल था 57 वर्शे अरूरी लेबनान में निर्वासन की जिन्दगी बिता रहा था इस्रेली सेना को काफी दिनों से इसकी तलाश थी अरूरी बिछले चार वर्शों से आईडियाप के निशाने पर था मौका मिलते ही अरूरी को इस्रेली सेना ने मार डाला कहा जा रहा है कि अरूरी इस्रेल के ड्रून हमले में मारा गया अरूरी हमास और हिजबुला के बीच एक कड़ी था अरूरी के संपर्क सूत्रों के चलते ही हिजबुला उसका खुल कर समर्थन करता रहा लेकिन इस्रेल ने नस्रला के सबसे करीबियों में से एक कुमार उसे बहुत बड़ा जटका दे दिया है लेहाजा नस्रला बदले की आग में जल रहा है इस्रेल के भय से नस्रला बाहर सार्वजनिक रूप से नहीं देखता लेकिन उसके बारे में जो जानकारी है वो ये है कि हसन नस्रला एक शिया आले मतलब धार्मिक विद्वान है जो लेबनान में हेजबॉला ग्रुप के प्रमुक है इस प्रमुक को इस समय लेबनान के सबसे एहम राजनितिक दलों में गिना जाता है जिसकी अपनी सशस्त्र विंग भी है हसन नस्रला लेबनान के साथ साथ दूसरे अरब देशों में भी लोप्री है एरान और अलीखामनेई के साथ बहुत निकटके और विशेश संबन ने हिज्बुला को अमेरिका की ओर से आतनक्वादी संग्चनों की सूचि में शामिल किया गया है हिज्बुला का मकसद इस्रेल की वरबादी है इसरैल भी हिजबुल्ला को हमास से ज़्यादा शक्षाली दौश्मन वानता है यह भी कलियर है कि बिना हिजबुल्ला के सफाय के या किसी शान्ती समझोते के इसरैल चैन में जी पाएगा क्योंकि हिजबुल्ला इसरैल के खेलाफ हामले करने से बाद नहीं आएगा हिस्बॉल्ला के पास हथियारों का बहुत बड़ा भंडार है जिसमें ऐसी मिसायले شامل हैं जो इस्गैली इलाकों में दूर तक हमला कर सकती हैं इसके पास हजारों प्रशिक्षित लड़ागे हैं इस्गैल के मुताबिक हिस्बॉल्ला के करीब 45,000 मिसायले हैं हेजबुल्ला के पास 1,20,000 से 1,30,000 मिसाइले हैं इन में तमाम लंबी दूरी तक मार करने वाली भी शामिल है इसके अलाबा हेजबुल्ला के पास एंटी टैंक हतियार, मानो रहे द्रोन, एंटी शिप मिसाइले और हवाई रक्षा प्रणाली मौजूद है जाहिर है, इसरेल को घज़ा से भी ज्यादा मुश्किल आएगी अगर हेजबुल्ला के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया थो लेकिन मुश्किल है कि हेजबुल्ला को रोकने के अलाबा इसरेल के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है यही वज़े है कि इस्रेली प्रधान मंत्री वेनेमिन नेतनियाहू ने कह रखा है कि अगर हेजबुल्ला इस विवाद में दूसरा मोर्चा खोलता है तो उसको और कल्पनी जवाब दिया जाएगा सवाल बनता है तो क्या लिबनान के खिलाब इस्रेल जन का ऐलान करने ही वाला है अगर ऐसा होता है तो फिर इरान आएगा वही इरान जिसने हमास को मुश्किल के वक्त छोड़ दिया इरान इस्रेल के हमले के वक्त हेजबुल्ला के साथ खड़ा होगा इन सवालों का जवाब एक लाइन में नहीं मिलेगा क्योंकि पूरा अरब वॉर्ड ऐसे ही हिजबुल्ला, हमास और हुथी विद्रोहियों को इसरेल के खिलाफ उतारता रहा है इसरेल के खिलाफ गोले और रॉकेट बरसाने वाले ये तीनों संगठन सिर्फ हथियार बंद संगठन नहीं है, बलकि अरबों के इसरेल के खिलाफ विरोध का प्रतीक है इरान खुलेयाम हिजबुल्ला का समर्थन करता है, भूती विद्रोहियों का साथ देता है, हमास को हथियारों की सप्लाई करता है लिएज़ाजा ये बात तो बहुत साफ है कि इसरेल को फाइनली इरान से ही दो-दो हाथ करना होगा, तब ही इसरेल को सुकून मिलेगा लेकिन ये भी ध्यान देने वाली बात है कि इरान अब सत्तर के दशक वाला इरान नहीं है उसके पास भी कहा जाता है कि परमाणू बम है अब ध्यान दीजे कि हिजबुल्ला के चक्कर में कैसे इरान और इज्रेल के बीच परमाणू युद छिड़ सकता है लेबनान और हेजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के पास लड़ाके हैं इरान का समर्थन है, हथियार है लेकिन घौर करने वाली बात है कि पूरा लेबनान हेजबुल्ला के साथ नहीं है पूर युद लेबनान के लिए विनाशकारी होगा और इसके लिए जनता का समर्थन बहुत कम है इसका कारण है कि लेबनान वर्षों से अधिक संकट का शिकार है राजनितिक गतिरोत की वज़़े से उचित ढंग से काम करने वाली सरकार तक नहीं है लेबनान की जनता प्तहले से ग्रिय जुद सशस्त्र गोटों के भीच आंत्रिक लड़ाई इस्रेल के साथ संघर्ष और पडोसी सीरिया में युद के चलते मुश्किलों से गुजरती रही है साथ लाग के आबादी वाले इस देश के पास इस्रेल सरीके कुछ भी ऐसा नहीं है कि वो इस्रेल और अमेरिका का एक साथ सामना कर सके इस्रेल से संघर्ष के बीच लेबनान के सैक्रों लोग अपने घरों के अंदर रहने या बेरूत के दूसरे शहरों की और भागने के लिए मजबूर हुए है लेकिन हेजबुला इस तरह के पलायन से इस्रेल के खिलाफ हमला बंद नहीं करने वाला लेबनान और इस्रेल के बीच के दुश्मनी भी नहीं नहीं है 2006 में हेजबुला ने दो इस्रेली सैनिकों को पकड़ लिया था हेजबुल्ला इसके बदले इस्रेली कैद में बंद अपने लड़ाकों को छोड़वाना चाहता था लेकिन इस्रेल ने शर्त मानने की जगह हेजबुल्ला के नेता हसन नसरल्ला के घर पर बंबारी करके जबाब दिया इसके बाद दोनों के बीट 34 दिनों तक युद्ध चला इस जंग में 1100 लेबनानियों की मौत होई जबकि 165 इस्रेली मारे गए थे 7 अक्टूबर 2023 के हमले से पहले इस्रेल लेबनान बॉडर करीब करीब शांती रहा कभी कभार लेबनान की तरब से इस्रेल में ड्रोन और रॉकेट से हमले होते रहे जबकि इस्रेल ने 2007 से 2022 तक 22 हजार बार लेबनानी वायुसीमा का उल्लंगन किया है इस्रेल ने पहले से ही क्लियर कर रखा है कि हमास के आतन की धर्ती के किसी भी कोने में छुपे होंगे उनकी तलाश की जाएगी और उनका खत्मा किया जाएगा अरूरी को बेरूत में घुज कर मारना इसी कड़ी में है यही कारण है कि हमास के नेता कभी कतर, कभी एराग तो कभी लेबनान में ठिकाने बदल कर अपनी जान बचा रहे हैं दूसरी तरफ इसरेल की खुफ्या एजेंसी मोसाद में इन सारे नेताओं को ट्रैक करने के लिए अपनी कीमे लगा रखी है कतर और इरान में हमास के नेताओं पर हमले से युद्ध बढ़क सकता है लिहाज़ा इसरेल हमास के नेताओं के लिबनान जैसे देशों में आने का इंतजार करता है ऐसा ही हमास के डिप्टी चीफ अरूर के साथ भी हुआ जब तक कतर में था सुरक्षित था लेकिन इरान से होता हुआ जब लिबनान पहुँचा तो ड्रोन हमले में मारा के लगा इसरेल का मैसेज लाउड एंड क्लियर है कतर और इरान से अभी उलजना नहीं हेजबुला हमास और हूथी को शोड़ना नहीं